मैं कि एलो गईस कैसे हैं आप लोग ते आप लोगों का फिर से मेरे एक ने वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा घैस कि रेडमी एटू फोन में आप लोग कैसे बलुटूट कीप स्टोपिंग प्रोब्लेम को सॉल्ब कर सकते हो आगर आपके फोन में भी सुब्सक्रेब जरूर से कर लिजिए तो चलिए गई वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो यहाँ पर सबसे पहला आप लोग क्या करने का स्ट्विश यहाँ पर स्याप लोगे को सेटिंग्स में जाने के बाद नीचे स्क्रोल डाउन कर लेना नीचे अप्शन देखने हूं मिलेगे इस कनेक्शन एंड शेरिंग का इस पे क्लिक कर दीजिए क्लिक करने के बाद नीचे स्क्रोल डाउन कर दीजिए यहां पर एक ओप्षिन देखने को मिलेगा इस रिसेट वाइफाई मुबाल नेट्रोक्स और ब्लूटूथ तो इस पे क्लिक कर देना है क्लिक करने के बाद नीचे रिसेट सेटिंग्स का ओप्षिन रिसेट करेंगे तो यहां पर देख सकते हमारा ब्लूटूथ मुबाल नेट्रोक्स वाइफाई तीनों ही रिसेट हो जाएंगे तो यहां पर से हम रिसेट सेटिंग्स क्लिक कर देंगे क्लिक करती यहां पर हमा क्लिक करने के बाद या पर गाइस एक Bluetooth का option देखने को मिलेगा इसको आप लोगों को धून लेना है ठीए गाइस देख सकते यह रहा Bluetooth का option इस पर क्लिक कर दीजे clear all data पर क्लिक कर दीजे और ok पर क्लिक कर दीजे ऐसा करने से भी आप लोगों को जो Bluetooth keep stopping problem है वो 100% guys solve हो जाएगा तो ऐसे करके आप लोग अपने Redmi A2 phone मे Bluetooth keep stopping problem को solve कर सकते हो मैंने आप दो नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई बाई